Once again Highrich के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि sir name, mobile number, email ID Kaise change kare, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाइए ताकि हम किसी का भी चेंज कर पाए। दोस्तों बता दें, कंपनी का एक गाइडलाइंस है, रजिस्ट्रेशन होने के 15 दिन के अंदर अंदर अगर आप चाहते हैं चेंज करना details, name, mobile number, email ID और स्पॉन्सर आईडी, तो आप चेंज कर सकते हैं, राइट। तो मैं आज आपको तीन चीज़ें, name, mobile number, email ID, इन तीन चीज़ों को मैं आपको चेंज करके दिखाने वाला हूं आज लाइव इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपने मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और देख लेते हैं पूरी पूरी डिटेल कि किस तरह से आप अपना जो है आईडी के अंदर ये डिटेल्स आप बदल सकते हैं।
तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे और देख पा रहे हैं कि हमने जिस आईडी की डिटेल्स चेंज करनी है उस आईडी को हमने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है, राइट। और ये देख सकते हैं इसका डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन जो है आप छब्बीस आठ दो हज़ार बाईस, यानी कि अभी पंद्रह दिन कंप्लीट नहीं हुआ है। इस वजह से हमें यहाँ पे जो है ये ऑप्शन सभी दिख रहे हैं मुझे एडिट करने का, राइट। यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं नाम, स्पॉन्सर आईडी, Mobile Number और ईमेल आईडी, ये हम यहाँ पे अभी चेंज कर सकते हैं। ये चारों आईडी के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे एक आइकन बना हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे ना पेंसिल आइकन और ये पेपर पेंसिल का आइकन बना हुआ है ये सभी, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे हम एडिट इनको कर सकते हैं। सिंपली एडिट करने का तरीका क्या होता है कि आप जो पेन और पेंसिल आप देख रहे हैं नाम के सामने, जस्ट इस पर क्लिक कर दीजिए यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हमने जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे पूछ रहा है नाम, तो क्या नाम है वो नाम यहाँ पे बोल रहा है डालने के लिए, तो हमने यहाँ पे जो है नाम यहाँ पे डाल देनी है, ठीक है। और यहाँ पे जो है उसका पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। हमने कॉपी कर रखा था तो सिंपली हमने पासवर्ड को पेस्ट कर दिया। एक बार नाम आप कंफर्म कर ले, ठीक है, और उसके बाद पासवर्ड डालें, उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर दे और श्योर पूछ, आपको पूछेगा आर यू श्योर, तो वहाँ पे ओके करना है और आपका जो है नेम सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे नाम जो है वो चेंज हो चुका है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे आप देख, देखें कि मुझे यहाँ पे जो है Mobile Number चेंज करना है, तो हमने यहाँ पे Mobile Number के सामने जो यहाँ पे क्लिक किया पेन और पेंसिल वाला आइकन पे, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे Mobile Number पूछा जा रहा है, तो Mobile Number यहाँ डाल देंगे। Mobile Number डालने के बाद नीचे यहाँ पे सेम पासवर्ड फिलअप करना है। पासवर्ड फिलअप करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पूछेगा आर यू श्योर, तो यहाँ पे करना है ओके, तो ये Mobile Number भी आपका सक्सेसफुली चेंज हो सकता है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा Mobile Number भी ये चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे मुझे ईमेल भी चेंज करना है, तो ईमेल चेंज करने के लिए वही सेम कंडीशन है, यहाँ पे भी हम लोग अपना ईमेल आईडी जो है वो फिलअप कर देंगे।
ठीक है, ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद एक बार वेरीफाई कर लें आपने जो ईमेल आईडी डाला है वो सही है। अगर सही है तो फिर आप यहाँ पे नीचे पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डालने के बाद फिर सबमिट पे क्लिक करेंगे, आर यू श्योर, ओके। तो बस इतना ही काम करना है और आपका डिटेल्स जो है आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे पूरी पूरी डिटेल्स जो है चेंज कर दी इस आईडी की, है ना। देवनाथ बाबू यहाँ पे नाम आ चुका है और उसका Mobile Number आ चुका है और इस और उसका ईमेल आईडी आ चुका है। अगर आप स्पॉन्सर आईडी भी चेंज करना चाहते हैं तो आप स्पॉन्सर आईडी भी चेंज कर सकते हैं, वो आपके हाथों में है, है ना। सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करिएगा तो ये आपको यहाँ पे स्पॉन्सर यूज़र नेम पूछेगा, है ना, यानी कि स्पॉन्सर आईडी यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है और उसके बाद पासवर्ड फिलअप करना है और आपका जो यहाँ पे आपका स्पॉन्सर आईडी वो चेंज हो जाएगा। बस सिंपल इतना सा करना है और आपका डिटेल्स जो है वो सारा आईडी के अंदर चेंज हो जाएगा। आई होप ये जानकारी आपको पसंद आया होगा और यहाँ से आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल मिल गया होगा कि किस तरह से आप ये चेंज कर सकते हैं। और ये चेंज आप खुद से तभी कर सकते हैं जब ये पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपकी आईडी मतलब हुआ हो, मतलब पंद्रह दिन से ऊपर ना हुआ हो रजिस्ट्रेशन के पंद्रह दिन के अंदर, ठीक है। पंद्रह दिन के बाद अगर आप करेंगे तो वो नहीं होगा, पंद्रह दिन के अंदर ही करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन से, तभी आप इसके अंदर कुछ भी बदलाव कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिला होगा वीडियो वीडियो से। मिलते हैं कुछ और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।